Compensation मतलब कि आप जब कहीं पे किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं तो आपको क्या बेनिफिट्स मिलता है, वो आपकी सैलरी हो सकती है, वो आपका इंसेंटिव्स हो सकता है, वो आपके डिफरेंट अलाउंसेज हो सकते हैं, वो आपके फ्रिंज Benefit हो सकते हैं। तो Compensation किसी भी रूप में हो सकता है। तो compensation refers to a wide range of financial and non financial rewards given to employees for their service rendered to the organisation. यानी कि कोई भी एम्प्लॉय जो भी सर्विसेज ऑर्गेनाइजेशन के लिए देता है उसके बदले जो भी फाइनेंशियल या नॉन फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स एम्प्लॉय को दिए जाते हैं ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से, उसी को क्या कहते हैं, Compensation कहते हैं। वो आपकी सैलरी भी हो सकती है, वो आपको इंसेंटिव भी हो सकता है, वो आपका बोनस भी हो सकता है, वो आपको एम्प्लॉय Benefit है जो फ्रिंज Benefit होता है उसके रूप में हो सकता है। किसी न किसी तरीके से आपको फाइनेंशियल नॉन फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स आपके सर्विस के बदले ऑर्गेनाइजेशन से मिलता है। तो वही चीज़ Compensation कहलाती है। It is paid in the form of wages, salary and employee benefit such as paid vacation, insurance, maternity leave, free travelling facility, retirement benefit etcetera. तो ये जो है Compensation कैसे दिया जाता है, आपकी वेजेज या सैलरी जो मिलती है आपको वो Compensation हो गया। जो फ्रिंज Benefit मिलते हैं कि आपको गाड़ी मिल गई, डी ए डी ए ये सब मिल गया, वो आपका Compensation हो गया। पेड वैकेशन यानी कि आप छुट्टियों पे जा रहे हो उसका बस सारा खर्चा ऑर्गेनाइजेशन ले रही है, ये भी एक तरीके का Compensation हो गया। इंश्योरेंस आपको कंपनी की तरफ से मिल रहा है, वो भी Compensation हो गया। मैटरनिटी लीव यानी कि आपको जो है प्रेगनेंसी लीव मिल जा रही है, उस टाइम ड्यूरेशन पे आप जा रहे हो, आपकी सैलरी नहीं कटेगी, आपकी सैलरी मिलेगी, बेसिक सैलरी हो जो होता है बेसिक वो आपको मिलेगा, that is compensation. Free travelling facility आपको दे रहे हैं कि कहीं भी आप ट्रैवल करोगे फ्री में मिलेगा, तो that is Compensation. तो ये Compensation किसी भी तरीके से फाइनेंशियल नॉन फाइनेंशियल रिवॉर्ड हो सकता है, तो जो कि एम्प्लॉय की सर्विस के लिए उसको दिया जाता है। तो objective एक फंक्शन की बात करें कि फंक्शन ऑफ Compensation क्या है, क्यों दिया जा रहा है, तो बट ऑब्वियसली बात है कि जो अभी आपने पीछे देखा वही सारे यहाँ पे भी होंगे। सिग्निफिकेंस जो आपने देखा रिवॉर्ड का वही सारी यहाँ पे भी होगा। क्या होगा कि अट्रैक्टिंग हाई स्किल्ड एम्प्लॉयज़, अगर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का Compensation अच्छा है, वहाँ पे फाइनेंशियल नॉन फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स अच्छे हैं, तो वहाँ पे एम्प्लॉयज़ आने की चाहत रखेंगे। इंप्रूव एफिशिएंसी, एफिशिएंसी जो भी एम्प्लॉय होगी उनकी एफिशिएंसी को इंप्रूव करेगा। इस्टेब्लिश इक्विटी, इक्विटी इस्टेब्लिश होगा। इंक्रीज वर्कर एफिशिएंसी, वर्कर्स की एफिशिएंसी काम करने की बढ़ेगी, कम टाइम में ज़्यादा काम करेंगे। अवॉइड कॉन्फ्लिक्ट, जो भी कॉन्फ्लिक्ट होते हैं वो हट जाता है एम्प्लॉय के मन से, माइंड से। लीगल कॉम्प्लियंस यानी कि बहुत सारे लीगल रूल्स होते हैं जिसको फॉलो करना होता है, जो कि मिनिमम बेसिक सैलरी हो गया, मिनिमम वेजेज एक्ट हो गया, उन सारी चीज़ों को फॉलो करना पड़ता है, उसको भी ये लीगल कॉम्प्लियंस को फॉलो करता है। Encourage healthy competition, healthy competition employee के बीच में जो है इंप्रूव होता है, बनता है कि हाँ अगर हम अच्छा परफॉर्म करेंगे तो हमारी सैलरी हमें अच्छे Compensation मिलेगा, तो लोग आपस में कम्पीट करते हैं कि मैं उससे ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करूँगा जिससे कि मुझे अवार्ड मिले, मुझे ज़्यादा Compensation या रिवॉर्ड मिले। तो इंकरेज हेल्दी कंपटीशन। वहीं पर रिटेनिंग एम्प्लॉय, एम्प्लॉय को रिटेन करने में भी Compensation हम जो है अच्छा रोल निभाता है, क्योंकि जिसकी भी Compensation प्लान अच्छे होंगे, जिसका भी रिवॉर्ड सिस्टम अच्छा होगा, वहाँ पे एम्प्लॉय रुकना चाहेगा, वहाँ पे एम्प्लॉय काम करना चाहेगा। तो ये Compensation के objective या फंक्शन हो गए Compensation के। अब बात कर लें next topic, component of compensation, यानी कि Compensation के क्या क्या कंपोनेंट होते हैं, Compensation में क्या क्या चीज़ें दी जा सकती हैं, यानी कि जो फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स होती हैं एम्प्लॉय के सर्विस के बदले जो दिया जाता है उसमें क्या क्या दिया जा सकता है। देखिए तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ कि जो बेसिक पे होती है, बेसिक सैलरी होती है, वो तो दी ही दी जाती है। साथ ही साथ उसके अलावा आप इंसेंटिव, बोनस पे, बोनस अमाउंट दे सकते हैं, फ्रिंज बेनिफिट्स दे सकते हैं। तो अलग अलग चीज़ें, वही सारी चीज़ें क्या होती है, कंपनसेशन के कंपोनेंट होते हैं। तो बेसिक सैलरी जो कि सीनियरिटी या रैंक के हिसाब से अलग अलग होती है, जो आप देते हैं ना ग्रेड पे। इंसेंटिव्स होते हैं जो कि परफॉर्मेंस पे डिपेंड करती है, जिसकी परफॉर्मेंस जैसी रहेगी उसके हिसाब से उसको इंसेंटिव्स ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से मिलता है। बोनस मिल जाता है जैसे कि ऑर्गेनाइजेशन की सेल अच्छी हुई है, फिर दिवाली बोनस हो गया, होली बोनस हो गया, वहाँ पे आपको हो सकता है। एम्प्लॉय बेनिफिट्स यानी कि जो फ्रिंज बेनिफिट्स होते हैं, T A, D A, retirement benefit, health benefit, gratuity, pension, security, इन टाइप के अलग अलग बेनिफिट जो है अपार्ट फ्रॉम बेसिक सैलरी, यानी कि बेसिक सैलरी के अलावा जो अलग अलग बेनिफिट मिल जाते हैं एम्प्लॉय के सर्विस के लिए, वो चीज़ें एम्प्लॉय बेनिफिट कहलाती है। प्रोविडेंट फंड जो कि मिलता है एक तरीके से, जहाँ पे एम्प्लॉय पैसा खर्च करता है और एम्प्लॉय जो है इन्वेस्ट करता है और उतना ही सेम अमाउंट में ऑर्गेनाइजेशन भी इन्वेस्ट करती है और फिर एम्प्लॉय को वो एक लमसम अमाउंट जो है वहाँ पे मिल जाता है। प्रोविडेंट फंड ये भी क्या है, कंपनसेशन का पार्ट होता है। ओवर टाइम पे यानी कि अगर आपसे एक एक्स्ट्रा टाइम वर्क करवाया जा रहा है तो उसके लिए भी आपको जो है पैसा मिलता है, तो that is also a part of compensation. Allowance जैसे D A, T H R A, T A, children education allowance, medical allowance, city compensatory allowance, तो ये सारी चीज़ें जो है आपको मिलती हैं। इन सब के बारे में हम अलग से यूनिट फोर में उसको यूनिट फाइव में डिस्कस करेंगे। तो अलाउंस में डीएनएस अलाउंस हो गया, हाउस रेंट अलाउंस हो गया, ट्रैवलिंग अलाउंस हो गया, यानी कि आपको अलग अलग पर्पज़ के लिए भी अलाउंस दिया जाता है, उसके बदले आपको जो है पैसा दिया जाता है। कि ट्रैवलिंग अलाउंस जैसे कि आपने ऑर्गेनाइजेशन के पर्पज़ से कहीं पर ट्रैवल किया तो उसके बदले जो भी खर्चा आया होगा ट्रैवलिंग वो आपको मिल जाएगा। चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस दिया जाता है अच्छे ऑर्गेनाइजेशन में, जहाँ पे आपके अगर दो बच्चे हैं तो दोनों के बच्चों की एजुकेशन के जो भी खर्चे होंगे वो ऑर्गेनाइजेशन जो है वेयर करेगी। तो इस तरीके से डिफरेंट टाइप के अलाउंस भी होते हैं। देखिए कंपनसेशन नॉर्मली ये जो आप देख रहे हैं सामने basic salary, incentive, bonus, employee benefit, PF, over time allowance, ये या तो अच्छी कंपनी होगी, ब्रांडेड कंपनी होगी, या फिर एमएनसीज होगी, या फिर गवर्नमेंट में ही ये नॉर्मली मिलते हैं। यानी अगर आप प्राइवेट जॉब में, अगर आप यहाँ पे नॉर्मली जो प्राइवेट जॉब होता है वहाँ पे आप देखेंगे तो वहाँ पे क्या होता है, एक बेसिक पे आपको एक लमसम अमाउंट बताया जाएगी, तीस हज़ार सैलरी होगी, पच्चीस हज़ार सैलरी होगी, आपको बाइफरकेट वहाँ पे नहीं कहता है, इकट्ठा तीस हज़ार इन हैंड, थर्टी थाउजेंड आपको इन हैंड मिलेगा। वहाँ पे basic salary, bonus, employee benefit सब कुछ उसी में इंक्लूड होगा, आपको कोई अलग से वहाँ पे नहीं बताया जाता है। लेकिन अगर आप एमएनसीज में जाते हो या फिर आप गवर्नमेंट कंपनीज में जाते हो तो वहाँ पे आपको इस तरीके से बाइफरकेट करके आपको अलग अलग बेनिफिट इंक्लूड करके आपको अच्छी खासा अमाउंट वहाँ पे दिया जाता है। तो बेसिक सैलरी अलग होगी, एम्प्लॉय बेनिफिट्स अलग से मेंशन किया जाएगा, अलाउंसेस जो भी मिलेंगे वो अलग से मिलती हैं, D A, H R A, T A ये सब आपके बेसिक सैलरी के ऊपर डिपेंड करती हैं। तो कुछ परसेंटेज बेसिक सैलरी का D H R A, T A इस तरीके से आपको दिया जाता है। तो ये Component of Compensation होते हैं। Pay structure, तो Pay structure का मतलब ये हुआ कि आपको जो सैलरी मिलती है, जो कंपनसेशन मिल रहा होता है आपकी ऑर्गेनाइजेशन में अपनी सर्विस के बदले, उसी को हम क्या कहते हैं, Pay structure. तो Pay structure कैसा है, यानी कि क्या बेनिफिट्स मिल रहे हैं आपको, कितनी सैलरी मिल रही है, क्या इंसेंटिव मिल रहा है, क्या बोनस मिलता है, क्या फ्रिंज बेनिफिट मिलता है, तो वही चीज़ क्या कहलाती है, Pay structure कहलाता है। तो पे और सैलरी इज फिक्स्ड कंपनसेशन। तो जो भी पे होता है, जो सैलरी होती है वो क्या होता है, फिक्स्ड कंपनसेशन होता है, उसमें कोई भी चेंज नहीं होता है, यानी कि बेसिक सैलरी जो आप कहते हैं। बाकी जो इंसेंटिव है, बोनस है, उसमें वो चेंजेस होते रहते हैं। Periodically paid for work done, तो तो जो पे या सैलरी होती है वो पीरियोडिकली मिल रही होती है, यानी कि आपको मंथली बेसिस मिलती है, एक महीने के बाद सैलरी आई, फिर एक महीने आपने काम किया, फिर जो है सैलरी आई, तो पीरियोडिकली जो है आपको वो मिलता रहता है, तो उसको क्या कहते हैं, पे या सैलरी।
It shows the breakup of the salary into various component. तो Pay Structure क्या शो करता है, सैलरी का ब्रेकअप शो करता है कि सैलरी में क्या क्या चीज़ें इंक्लूडेड हैं, कितनी बेसिक सैलरी है, कितना आपका इंसेंटिव है, क्या बोनस है, क्या एचआरए है, क्या डीए है, क्या टीए है, वो सारे कंपोनेंट को शो करता है। तो अभी हम आगे कंपोनेंट देखेंगे उसके। तो ये सैलरी जो है वो ब्रेकअप शो करता है, तो उसी को क्या कहते हैं, Pay Structure कैसा है। नॉर्मली जो Pay Structure होता है उसमें कुछ चीज़ें होती हैं, जैसे कि बेसिक पे होती है, बेसिक सैलरी होती है, वो होता है, प्लस अलाउंसेज होते हैं, जो भी T A D A H R A आपको मिल रहा होता है, चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंसेज मिलता है वो होता है, फ्रिंज बेनिफिट्स होते हैं, प्लस इंसेंटिव्स होते हैं। तो ये चारों चीज़ें मिलकर आपका जो है आपके जो कंपनसेशन रिवॉर्ड बनता है। तो Pay Structure इसी को कहते हैं कि Pay Structure यानी कि आपको क्या क्या चीज़ें मिल रही हैं, बेसिक सैलरी कितनी मिल रही है, फ्रिंज बेनिफिट्स क्या मिल रहे हैं, इंसेंटिव्स क्या मिल रहे हैं, अलाउंसेस क्या मिल रहे हैं, वो चीज़ें Pay Structure कहलाती है। Component ऑफ Pay Structure की बात करें कि क्या कंपोनेंट होते हैं, तो आपने यूनिट थ्री में भी देखा था, वही यूनिट फोर में भी देखा था, वही चीज़ें यहाँ पे भी हैं। यहाँ पे क्या है कि बेसिक पे सैलरी होती है एक तो वो होती है जो कि fixed component, the amount of money that an employee receive prior to any extras being added और पेमेंट डिडक्टेड। यानी कि यहाँ पे ये जो बेसिक पे होता है ये बेसिक पे होता है और ये अमाउंट मिलता ही मिलता है एम्प्लॉय को, यहाँ पे कोई भी जो भी एक्स्ट्रा मिलते हैं उसको छोड़ के, यानी कि जैसे इंसेंटिव हो गया वो अलग होगा, अलाउंस हो गया वो अलग होगा, उसके अलावा ये बेसिक सैलरी जो है वो दिया ही जाता है, तो ये फिक्स्ड कंपनसेशन होता है। इसी तरीके से डीए है, डीएनएस अलाउंस। डीएनएस अलाउंस क्या होता है, महंगाई भत्ता जो आप कहते हो। महंगाई भत्ता जैसे जैसे इन्फ्लेशन बढ़ता है, मार्केट में रेट्स बढ़ते हैं, प्राइसेस बढ़ते हैं, डिमांड्स प्राइसेस बढ़ते हैं, उसके हिसाब से जो है आपको ऑर्गेनाइजेशन जो है वो महंगाई भत्ता देती है। तो आप अक्सर न्यूज़ में देखते होंगे डीए इतने परसेंट से बढ़ा, डीए इतने परसेंट से बढ़ा, तो ये चीज़ होती है। तो ये परसेंटेज ऑफ ओरिजिनल सैलरी, जो ओरिजिनल सैलरी यानी कि जिसको आप बेसिक पे सैलरी कहते हो, उसका कुछ परसेंट होता है जो कि इन्फ्लेशन को देखते हुए बढ़ाया जाता है, तो उसको कहते हैं डीए, डीएनएस अलाउंस कहते हैं। इसी तरीके से एचआरए होता है, यानी कि हाउस रेंट अलाउंस होता है, जहाँ पे क्या होता है कि आपको रहने के बदले अगर आप रेंट पे रहते हो ऑर्गेनाइजेशन के काम से, तो उसके बदले आपको जो अलाउंसेज मिलती हैं, यानी कि एक फिक्स्ड अमाउंट मिलता है कि हाँ इतने पैसे, इतने रुपए पर महीने आपको जो है रेंट के रूप में मिलेंगे। तो to meet the cost of rented house exemption is given in IT act, और इसके लिए आपको जो है आईटी एक्ट में एग्जेम्पशन भी मिलता है। वहीं पे ग्रॉस पे, ग्रॉस पे यानी कि टोटल पैसा आपके पास कितना है, कितना आपको कंपनी की तरफ से आ रहा है, यानी कि एक तरीके से जो सीटीसी कहते हो कॉस्ट टू कंपनी, वही चीज़ क्या होता है ग्रॉस पे, यानी कि कंपनी आपके ऊपर कितना खर्च कर रही है, ग्रॉस पे होता है। देखिए ये नेट पे नहीं है, यानी कि आपके अकाउंट में ये नहीं आएगा। ग्रॉस पे क्या हो गया, टोटल अमाउंट, अब उसमें से टैक्स भी कट जाएगा, कुछ डिडक्शंस हो गए जो आपके तरफ से कटने होंगे, वो ऑर्गेनाइजेशन कट करके फिर आपको जो पैसा देती है उसको कहते हैं टेक होम पे, यानी नेट सैलरी कहते हैं। तो gross pay individuals total earning throughout a given period before any deduction. तो बिना किसी डिडक्शन के जो टीडीएस कटता है, टैक्स डिडक्शन कटता है एट सोर्स, वो टैक्स वगैरह अगर ना काटें तो उसको मिला के जो भी आपका पैसे पैसे बनते हैं उसको ग्रॉस पे कहते हैं। और जब टैक्स वगैरह डिडक्शन वगैरह हटा देते हैं या फिर जो भी एब्सेंटीज था उसको कट पिट कर देते हैं, तो आपका जो हाथ में आता है, अकाउंट में आता है, उसको कहते हैं नेट सैलरी या फिर टेक होम पे कहते हैं। वहीं पे इसके अलावा और भी कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे टीए हो गया, बोनस हो गया, इंसेंटिव्स हो गया, वो वेरी करता है। तो Pay Structure में ये सारे कंपोनेंट्स होते हैं जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग दिया गया है। नेक्स्ट है मेथड ऑफ पेमेंट यानी कि जो पेमेंट है वो कैसे मिलता है। तो देखिए जो पेमेंट होता है वो दो टाइप पे होता है, दो तरीके से आपको पेमेंट मिल जाता है। एक होता है time rate system. Time rate system यहाँ के टाइम पे फिक्स होता है, आपको 9 से 4 आना है, ऑफिस में बैठना है, काम करना है और आपको हर महीने सैलरी मिल जाएगी। तो that is time rate system. Wages are paid in terms of time spent, it decrease the moral of efficient ones. तो नॉर्मली इसमें क्या होता है कि यहाँ पे आपको वेजेस जो है आपके टाइम स्पेंट, आपने कितना टाइम दिया है, आप डेली काम करने आए, डेली ऑफिस आए हो, उसके बेसिस पे आपको जो है वेजेस मिलता है। तो किसी महीने में आपने दो छुट्टी ली तो दो छुट्टी के पैसे कट जाएंगे, बाकी दिन आए थे उसके पैसे मिलेंगे। तो इस हिसाब से यहाँ पे जो है पैसा जो है पेमेंट दिया जाता है। तो इससे क्या होता है कि जो एफिशिएंट वन होते हैं, जो बहुत सारा काम कर रहे हैं, 9 से 4 आते हैं वो भी आते हैं, लेकिन वो बहुत मेहनती होते हैं, बहुत सारा काम करते हैं। वहीं पे 9 से 4 कोई दूसरा भी आ रहा है, वो काम नहीं कर रहा है, लेकिन 9 से 4 आ रहा है, सैलरी उसको भी मिल रही है, हमको भी मिल रही है, लेकिन हम ज़्यादा काम करें। तो इससे क्या होता है, हमारा मोरल डाउन होता है, यानी कि जो अच्छा काम कर रहा है उसी टाइम पर वो उसका मोरल डाउन हो जाता है कि वो भी उतना ही आ रहा है, मैं भी उतना ही आ रहा हूँ, लेकिन सैलरी सेम मिल रही है। टाइम स्पेंड जो इसमें होता है क्या होता है कि time spent into wage rate per hour, per day या फिर पर वीक या फिर पर जो भी रेट होता है वेज का, और टाइम कितना स्पेंड किया उसके हिसाब से आपको सैलरी यहाँ पे दे दी जाती है। वहीं पे दूसरा सिस्टम है piece rate system. Piece rate system यानी कि कितना आपने आउटपुट लाया, क्या काम किया है, उसके हिसाब से आपको सैलरी मिलती है। आपने कितना टाइम दिया उससे मतलब नहीं होता। यहाँ पे piece rate, wages are paid to a worker on the basis of output produce by him without considering the time taken in performing the work. यानी कि यहाँ पे वेजेस जो दिया जाता है वो उसके आउटपुट पे डिपेंड करता है। आपने एक महीने में 10 लाख यूनिट सेल किया तो 10 लाख के अकॉर्डिंग आपको जो है सैलरी मिलेगी। आपने एक महीने में 4 लाख यूनिट सेल किया तो 4 लाख के हिसाब से सैलरी मिलेगी। यहाँ पे आपने कितना टाइम दिया उससे मैटर हमें नहीं करता है। तो टाइम रेट सिस्टम में आप 9 से 4 आए हो, तीसों दिन आए हो तो आपको सैलरी पूरी मिलेगी। लेकिन प्राइस रेट सिस्टम में, पीस रेट सिस्टम में क्या होता है, आपने कितना दिन काम किया उससे मतलब नहीं, आपने कितना सेल किया है, कितना आउटपुट दिया, कितना आपने ऑर्गेनाइजेशन को फायदा करा है, उस पर डिपेंड करता है। तो प्राइस पीस रेट सिस्टम में क्या हो गया, आउटपुट इंटू पीस रेट, यानी कि एक आउटपुट को बेचने का क्या रेट होगा और आउटपुट कितना टोटल आपने बेचा उसको मल्टीप्लाई कर दो तो आपका जो है पेमेंट अमाउंट आ जाएगा। तो टाइम रेट सिस्टम और पीस रेट सिस्टम होता है मेथड ऑफ पेमेंट। एडवांटेज क्या है टाइम रेट सिस्टम की बात करें तो सिंपल टू अंडरस्टैंड भाई, टाइम रेट सिस्टम में सिंपल है कि इतने से इतने तक आए थे, तीसों दिन आए हो, आपकी पूरी सैलरी मिल जाएगी। तो simple to understand and easy to operate है। रेगुलर एंड स्टेबल इनकम देता है वर्कर को। Greater care and attention to quality and workmanship, जो क्वालिटी वर्कमैनशिप है उस पर ज़्यादा केयर रहता है। Beneficial to average and below average worker, तो ये टाइम रेट सिस्टम जो एवरेज है बिलो एवरेज वर्कर है उनके लिए फायदेमंद होता है। लेकिन जो एक्सपर्ट होते हैं, जो काफ़ी ज़्यादा वो क्या कहते हैं कि स्मार्ट होते हैं, उनके लिए फिर ये जो है टाइम रेट सिस्टम कहीं ना कहीं उनके लिए नुकसान हो जाता है। Ensure quality assurance to worker, quality assurance भी इंश्योर करता है। वहीं पे डिसएडवांटेज की बात करें तो no incentive for efficient worker, जो एफिशिएंट वर्कर होते हैं जो उतने टाइम में ही ज़्यादा काम कर सकते हैं as per compare to average या बिलो एवरेज वर्कर, उनको जो है फ़ायदा नहीं होता है। Does not encourage initiative, initiative को इंकरेज नहीं करेगा। क्यों भाई, 9 से 4 आना है, बैठेंगे, काम करेंगे, सैलरी तो मिलनी है, तो ये चीज़ आ जाती है। तो इसमें इनिशिएटिव नहीं लेता है कोई। लेकिन अगर पीस रेट सिस्टम है यानी कि आपके आउटपुट पर डिपेंड करता है आपकी सैलरी, तो वहाँ पर जो है वो इनिशिएट लेगा। प्रोडक्शन में डिक्रीज, तो टाइम रेट सिस्टम में प्रोडक्शन घट सकता है। क्यों? क्योंकि सैलरी तो मिलनी है, 9 से 4 आ जाओ सैलरी मिल जाएगी।
रिक्वायर क्लोज सुपरविजन, यहाँ पे क्लोज सुपरविजन देखना पड़ता है कि 9 से 4 आप यहाँ पे जैसे कि क्या होता है कि सुपरवाइज करना होगा कि कहीं खाली तो नहीं बैठा है, आ तो गए ऑफिस लेकिन 9 से 4 टाइम काट के चले गए, तो यहाँ पे सुपरविजन देखना होगा कि हाँ काम कर रहा हो। तो यहाँ पे टाइम रेट सिस्टम में सुपरविजन रिक्वायरमेंट होती है। लेकिन पीस रेट सिस्टम में क्या है, वहाँ पे पता है कि काम करोगे तो पैसा मिलेगा, नहीं करोगे तो नहीं मिलेगा, तो वहाँ पे सुपरविजन की इतना ऐसा रिक्वायरमेंट नहीं होती है। लेबर कॉस्ट में rise due to decrease in productivity, और जब प्रोडक्टिविटी घट जाएगी तो लेबर कॉस्ट बढ़ जाएगी। तो ये टाइम रेट सिस्टम का एडवांटेज और डिसएडवांटेज है। वहीं पर हम बात करें पीस रेट सिस्टम की एडवांटेज की, तो वहाँ पे क्या है, इंसेंटिव टू एफिशिएंट वर्क, वहाँ पे एफिशिएंट वर्कर को इंसेंटिव मिलेगा, जो जितना परफॉर्म करेगा, जो जितना आउटपुट लाएगा उसको उस हिसाब से पैसा मिलेगा। इंक्रीज इन प्रोडक्शन, अब यहाँ पे क्या है, प्रोडक्शन बढ़ेगा, तो क्या होगा यहाँ पे कि बट ऑब्वियस सी बात है कि सारा कुछ किस पे डिपेंड करता है यहाँ पे पीस रेट सिस्टम में कि आपकी प्रोडक्शन पे, आपकी आपके जो है क्या कहते हैं कि आपके आउटपुट पे। तो आप जितना आउटपुट लाओगे उतना ज़्यादा सेल होगा, उतना ज़्यादा आपको पैसा मिलेगा, तो ज़्यादा आउटपुट लाओगे यानी कि ज़्यादा प्रोडक्शन होगा। लोअर कॉस्ट, यहाँ पे कॉस्ट कम होती है, इक्विटेबल होता है, जस्टिफेबल होता है, यानी कि आप जितना परफॉर्म किए उसके हिसाब से आपको सैलरी मिली है, तो इक्विटेबल। डिक्रीज इन सुपरविजन, यहाँ पे सुपरविजन करने की रिक्वायरमेंट नहीं है क्योंकि जो परफॉर्म करेगा वो पैसा पाएगा, परफॉर्म नहीं करोगे तो आपको पैसा नहीं मिलेगा। और सिंपल और ईजी भी है पीस रेट सिस्टम। तो ये मेथड ऑफ पेमेंट है। अब हम नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे फ्रिंज Benefit. तो फ्रिंज Benefit क्या है, ये जो बेसिक सैलरी होती है उसके अलावा जो बेनिफिट्स दिए जाते हैं ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से एम्प्लॉय को, तो उसको हम कहते हैं फ्रिंज Benefit या एम्प्लॉय Benefit कहते हैं। Any benefit you offer employee in exchange of their services not including salary, तो जो सैलरी होती है बेसिक पे होता है, उसको अलावा जो भी बेनिफिट्स दिए जाते हैं एम्प्लॉय को उसी को क्या कहते हैं, फ्रिंज Benefit कहते हैं। Are addition to compensation that companies give their employees, तो कंपनसेशन का एडिशन है, एडिशन टू कंपनसेशन, जो भी कंपनसेशन ऑर्गेनाइजेशन देती है एम्प्लॉय को उसमें एडिशन होता है एक तरीके से fringe benefit. Any non wage payment और Benefit, यानी कि कोई भी नॉन वेज पेमेंट है या फिर Benefit है उसको हम क्या कहते हैं, फ्रिंज Benefit कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे लाइक एक कंपनी कार, कंपनी ने अपनी कार दे रखी है, आप कंपनी के कार से आ रहे हो जा रहे हो, तो ये क्या हो गया, फ्रिंज Benefit हो गया। पेंशन प्लान्स आपके लिए जो है कंपनी ने चूज कर रखा है, that is fringe benefit हो गया। प्रॉफिट शेयरिंग प्रोग्राम आपके लिए लगा रखा है कि आपको प्रॉफिट में शेयर मिलेगा, तो that is fringe benefit हो गया। वैकेशन पे, आप कहीं वेकेशन पे जा रहे हो, आपको जो है पूरा खर्चा कंपनी उठा रही है, तो fringe benefit. Company paid life insurance, health या अनएम्प्लॉयमेंट इंश्योरेंस, वो भी क्या हो गया, फ्रिंज Benefit हो गया। Granted to employee by employers, तो अलग अलग टाइप के फ्रिंज बेनिफिट्स जो है एम्प्लॉय को मिलते हैं। तो ये नॉन वेज पेमेंट है या फिर बेनिफिट्स है जो कि एम्प्लॉयज़ को दिए जाते हैं उनके सर्विस के लिए, तो दैट इज फ्रिंज Benefit. ये सैलरी से अलग होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका टॉपिक है टाइप ऑफ फ्रिंज Benefit. तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, यहाँ पे सारे टॉपिक्स को डिस्कस कर पाना मुश्किल है क्योंकि टाइम कंज्यूमिंग होगा। तो ये सारे क्या है, फ्रिंज Benefit. तो अलग अलग टाइप के फ्रिंज Benefit है, पेड हॉलीडे हो गया, शिफ्ट प्रीमियम हो गया, हॉलीडे पे हो गया, पेड वैकेशन हो गया, हाउसिंग के लिए आपको दे रहे हो, प्रोविडेंट फंड दे रहे हो, pension plan, gratuity, medical benefits दे रहे हो, एजुकेशन फैसिलिटी दे रहे हो। तो ये सारे अलग अलग टाइप के फ्रिंज बेनिफिट्स होते हैं जो कि एम्प्लॉयज़ को दिए जाते हैं। अब हम नेक्स्ट टॉपिक देख लें, दैट इज अलाउंस। तो फ्रिंज Benefit हो गया, बेसिक सैलरी हो गया, अब आता है allowance. Allowance amount of something that is allowed, यानी कि ऐसा कोई खर्चा जो आप एम्प्लॉय करता है और उसका पैसा जो है उसको कंपनी की तरफ से मिल जाता है।
Specially within a set of rule and regulation और फॉर ए स्पेसिफाइड पर्पज, यानी किसी स्पेसिफिक पर्पज के लिए जब गवर्नमेंट जो ऑर्गेनाइजेशन है वो पैसा देती है तो उसी को हम क्या कहते हैं, अलाउंस कहते हैं। और वो रूल और रेगुलेशन के, कंपनी के रूल और रेगुलेशन के अकॉर्डिंग ही होता है। जैसे कि डीएनएस अलाउंस, डीएनएस अलाउंस यानी कि महंगाई भत्ता। अब हर महीने हर साल जो है महंगाई बढ़ रही है तो उसके हिसाब से क्या होगा, ऑर्गेनाइजेशन जो है वो डीएनएस अलाउंस यानी डीए भी आपको देती है। अलाउंस यानी कि क्या होता है, अलाउंस मतलब भत्ता होता है। तो DNS, this allowance is given to protect real income of an employee against price rise. तो प्राइस बढ़ रही है तो आपकी सैलरी तो उतनी रहेगी, तो इसकी वजह क्या होता है, हम उसमें डीए और आपको हर साल जो है डीए बढ़ा बढ़ा के देते रहते हैं। इससे क्या होता है कि आप महंगाई को इक्वेट कर पाते हैं। DNS allowance is paid as a percentage of basic pay. तो परसेंट जो बेसिक पे होता है उसका कुछ परसेंटेज ही आपको जो है डीएनएस अलाउंस के रूप में मिल जाता है। तो ये महंगाई भत्ते के बेसिस पे डिपेंड करता है। हाउस रेंट अलाउंस, अब companies who do not provide living accommodation to their employees pay house rent allowance HRA to employee. अब सपोज करिए कि आप जो है यूपी में रहने वाले हो, आप महाराष्ट्र में जॉब करने जा रहे हो, तब महाराष्ट्र में जिस भी कंपनी में गए अगर वो आपको रूम फैसिलिटी नहीं दे रही है, एकोमोडेशन फैसिलिटी नहीं दे रही है, तो उसके बदले आपको क्या देती है, एचआरए देती है, यानी हाउस रेंट अलाउंस देती है। आपके सैलरी में वो भी जो है आपके पेमेंट में वो भी ऐड होकर आता है। तो एक कुछ स्पेसिफिक फिक्स अमाउंट होता है जो कि हर महीने आपको मिलता है एज ए हाउस रेंट, और आपको टैक्स में भी उसमें छूट मिलती है। सिटी कंपनसेटरी अलाउंस, अब यहाँ पे क्या है कि आप सपोज करिए लखनऊ में आप जाते हैं तो वहाँ पे कॉस्ट ऑफ लिविंग आपकी कम होती है, लेकिन आप वहीं पे मुंबई में जा रहे हो, महाराष्ट्र में जा रहे हो, बैंगलोर जा रहे हो, तो वहाँ पे कॉस्ट ऑफ लिविंग ज़्यादा है। तो city compensatory allowance, this allowance is paid basically to employees in metros and other big cities where cost of living is comparatively more. तो जहाँ पे कॉस्ट ऑफ लिविंग ज़्यादा होती है तो वहाँ पे सिटी कंपनसेटरी अलाउंस भी मिलता है, जिसको हम सीसीए भी कहते हैं। तो ये क्या होता है, फिक्स्ड अमाउंट पर मंथ होता है, जैसे कि थर्टी परसेंट ऑफ बेसिक पे, आपकी जो बेसिक पे होगी उसका थर्टी परसेंट आपको सीसीए के रूप में मिलेगा। क्यों? क्योंकि आप महाराष्ट्र में मुंबई में काम कर रहे हो, वहाँ पे महंगाई ज़्यादा है, वहाँ पे कॉस्ट ऑफ लिविंग ज़्यादा है, तो सिटी कंपनसेटरी अलाउंस भी होता है। तो ये बेसिक सैलरी जो होती है उसके अलावा होती है, फ्रिंज Benefit तो बेसिक सैलरी अलग है, अलाउंस अलग है। इसी तरीके से ट्रांसपोर्ट अलाउंस या कन्वेंस अलाउंस होता है, यानी कि आप ऑर्गेनाइजेशन के काम से कहीं पे जा रहे हो, एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हो, दूसरे स्टेट जा रहे हो, दूसरी कंट्री जा रहे हो, तो वहाँ पे जो भी ट्रैवलिंग का खर्चा आएगा या फिर कन्वेंस का खर्चा आएगा, वो सारा का सारा पैसा आपको जो है एज ए अलाउंस आपको मिल जाता है ऑर्गेनाइजेशन के साइड से। हाँ, आपको यहाँ पे बिल वगैरह लगाने पड़ेंगे। तो some companies pay transport allowance T A that accommodates travel from employee house to office, a fixed amount is paid every month to cover a part of travelling expenses. तो एक फिक्स्ड अमाउंट जो है हर मंथ मिलता है, तो ये अलाउंस हो गया है। उसी तरीके से ओवर टाइम अलाउंस भी होता है। ओवर टाइम यानी कि आप ओवर एक टाइम कर रहे हो, एक्स्ट्रा कर रहे हो, संडे को भी आके काम कर दे रहे हो, कंपनी का ऑर्गेनाइजेशन का काम कर रहे हो, तो उसके बदले भी आपको क्या मिलता है, ओवर टाइम अलाउंस मिलता है, तो एक्स्ट्रा पैसा आपको मिल जाता है। अब हम बात कर लें कि वेज एंड पे कमीशन क्या होता है। तो कि वेज एंड पे कमीशन एक तरीके का कमीशन है जो कि गवर्नमेंट द्वारा सेटअप किया जाता है रिवाइज करने के लिए। किस चीज़ को रिवाइज करने के? पे कमीशन को। तो wage pay commission is setup by government of India. तो जो पे कमीशन होता है वो गवर्नमेंट द्वारा सेटअप किया जाता है। जैसे आपने सुना होगा अभी न्यूज़ में सेवन्थ पे कमीशन चल रहा है, तो पे कमीशन जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा सेटअप किया जाता है।
Give its recommendation regarding changes in salary structure of its employee. तो ये पे कमीशन किस लिए होता है? ताकि वो रिकमेंडेशन दे कि क्या चेंजेस होने चाहिए किसी भी एम्प्लॉय के सैलरी में, स्ट्रक्चर, सैलरी स्ट्रक्चर जो है वो एम्प्लॉय में उसके क्या चेंज होना चाहिए। तो ये 1947 में ही ये कमीशन जो है सेटअप हुआ था और तब से आज तक 7 बार ये कमीशन सेटअप हुआ है। सेवन्थ पे कमीशन जो है अभी लेटेस्ट चल रहा है। तो seventh pay commission has been setup on a regular basis to review and make recommendation on the work and pay structure. तो क्या वर्क क्या Pay structure होगा उस पर रिकमेंडेशन के लिए सेवन्थ पे कमीशन जो है वो सेटअप हुआ था। तो of all civil and military division of the government of India, तो जितने भी सिविल है या फिर मिलिट्री डिवीजन है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए, उसके लिए जो पे कमीशन जो है सेटअप किया जाता है। हेडक्वार्टर जो है उसका कहाँ है? दिल्ली में है। तो ये the commission is given 18 month from date of constitution to make its recommendation. तो जो भी कमीशन बनती है सेवन्थ कमीशन, जैसे सेवन्थ पे कमीशन बनी तो उसको 18 महीने का टाइम दिया जाता है कि वो 18 महीने के अंदर अपना रिकमेंडेशन दे कि क्या सैलरी स्ट्रक्चर होनी चाहिए, क्या वर्क होना चाहिए। तो ये वेज एंड पे कमीशन होते हैं जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा सेटअप किए जाते हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक है मिनिमम वेज एक्ट 1948। तो देखिए नाम में ही है क्या है, मिनिमम वेज एक्ट, यानी कि मिनिमम कितना वेज आपको मिलना चाहिए। तो ये एक्ट आया था 1948 में, लॉ है an act of parliament concerning Indian labour law. तो ये इंडियन लेबर को, इंडियन लेबर लॉ को कंसर्न करता है, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट है minimum wages act 1948। Sets the minimum wages that must be paid to skilled and unskilled labour. तो यहाँ पे क्या होता है कि एक मिनिमम अमाउंट जो है वो फिक्स किया जाता है, वेज फिक्स किया जाता है कि कम से कम इतना तो स्किल्ड या अनस्किल्ड लेबर को मिलना ही चाहिए। तो उसी को क्या कहते हैं, मिनिमम वेजेज एक्ट 1948। तो इसका मेन मोटिव क्या हो गया, वो मिनिमम वेज जो है सेट करता है। Empower the central and state government to fix minimum wages time to time. तो इस एक्ट के अकॉर्डिंग जो सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट है वो time to time minimum wages को रिवाइज कर सकता है, सेट कर सकता है। The act provide fixing wage rate. तो एक्ट में क्या होता है, हम वेज रेट को फिक्स कर सकते हैं time, piece, guaranteed time, over time के बेसिस पे for any employment that has at least thousand workers. तो कोई भी एम्प्लॉयमेंट, कोई भी कंपनी, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन या फिर कोई इंडस्ट्री जहाँ पे 1000 से वर्कर से ज़्यादा वर्कर हैं तो उसके लिए जो है यहाँ पे मिनिमम वेज रेट जो है वो मिनिमम वेज रेट वो फिक्स किया जा सकता है इस एक्ट के अकॉर्डिंग। तो objective की बात करें तो क्या objective हो जाएगा मिनिमम वेज एक्ट 1948 का, to provide minimum wages to the worker working in organised sector, to stop exploitation of the worker, to empower the government to take steps और fixing minimum wage and to revise it in timely manner, to apply this law on most of the section in organised sector यानी शेड्यूल्ड एम्प्लॉयमेंट। तो ये objective हो गया। तो objective आप समझ गए हो। तो ओवरऑल क्या है कि एक्सप्लॉयटेशन को रोकना है और जो मिनिमम कम से कम मिनिमम वेज एक सेट करना है, फिक्स करना है कि उतना एम्प्लॉय, उतना जो है स्किल्ड या अनस्किल्ड एम्प्लॉय को मिलना चाहिए पर मंथ या पर टाइम के बेसिस पे, टाइम पीस या गारंटीड टाइम या ओवर टाइम के बेसिस पे, और 1000 वर्कर उससे ज़्यादा जहाँ है वहाँ पे ये मिनिमम वेज एक्ट के अकॉर्डिंग वेज रेट जो है फिक्स होना चाहिए। सेंट्रल या जो है स्टेट गवर्नमेंट इसको फिक्स कर सकती है। दूसरा एक्ट है वेज। अब दूसरा टॉपिक है वेज। तो वेज क्या है, देखिए वेज सैलरी और वेज में डिफरेंस इतना है। सैलरी क्या है वो पीरियडिकली आपको हर महीने जो है मिलती जाती है, लेकिन वेज क्या है यहाँ पे आपको जो है वीकली बेसिस, डेली बेसिस पे जो है आपको यहाँ पे दिया जाता है। A fixed regular payment earned for a work और service typically paid on daily और वीकली बेसिस। तो जब भी आपको जो है आपके डेली बेसिस पे मिलता है या फिर वीकली बेसिस पे आपको पेमेंट मिलता है, फिक्स्ड पेमेंट, तो उसको कहते हैं वेज। वहीं पे मंथली बेसिस पे मिलता है तो वो पीरियडिकली मिल रहा है तो वो क्या होता है, वो सैलरी कहलाता है। तो ठीक है, तो जैसे वेज में तीन टाइप के होते हैं, मिनिमम वेज, फेयर वेज और लिविंग वेज। तो मिनिमम वेज यानी कि जो आपने मिनिमम वेज एक्ट में देखा कि कम से कम आपको उतना मिलेगा ही मिलेगा, तो मिनिमम वेज। वहीं पे फेयर वेज क्या होता है, मोर देन मिनिमम वेज होता है seeing present market rate. Fair wage, fair wage यानी कि मिनिमम वेज सपोज ये गवर्नमेंट ने बना दिया कि दस हज़ार रुपये पर मंथ आपको मिलना चाहिए अनस्किल्ड एम्प्लॉयज़ को, तो अब जो है अगले साल जो है इन्फ्लेशन बढ़ गया, प्राइस बढ़ गया, मार्केट में जो है चीज़ों की प्राइस बढ़ गए, तो अब फेयर वेज का मतलब क्या हो गया कि जो मिनिमम वेज था दस हज़ार तो था, लेकिन आप जो है मार्केट को देखते हुए आपने जो है मिनिमम वेज से ज़्यादा सैलरी दे दी, दस की जगह पंद्रह दे दिया, तो दैट इज़ फेयर वेज। और वहीं पे तीसरा होता है लिविंग वेज। लिविंग वेज क्या होता है कि मोर देन फेयर वेज होता है, यानी कि आप जो है फेयर वेज तो दे रहे हो, साथ ही साथ उसके अलावा एक्स्ट्रा वेज दे रहे हो, क्यों? ताकि वो एम्प्लॉय जो है लग्जीरियस लाइफ जी सके, यानी कि जो नेसेसरी आइटम है उसको तो खरीद ही पा रहा है, लेकिन उसके अलावा वो लग्जीरियस आइटम भी परचेज कर रहा है, जैसे कार, बंगला, घर, ये सब भी चीज़ें खरीद लेते हैं, तो उसको कहते हैं लिविंग वेज। तो minimum wage, fair wage, living wage, इस तरीके से वेज होता है। तो वेज क्या हो गया, वो टिपिकली डेली बेसिस या वीकली बेसिस पे होता है, मिनिमम, फेयर और लिविंग वेज में उसको कैटेगराइज कर सकते हैं। अब जो नेक्स्ट लॉ है that is equal remuneration act 1976। तो यहाँ पे नाम में ही क्लियर है कि इक्वल रेम्यूनरेशन, यहाँ पे क्या होता है कि पहले क्या होता था कि जो मेल कैंडिडेट है या फिर फीमेल कैंडिडेट है उनमें बाइफर्केशन किया जाता था, मेल को ज़्यादा सैलरी दे दी जा रही है और फीमेल को कम सैलरी दे दी जा रही है। तो ये चीज़ों को रिमूव करने के लिए इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट लाया 1976 में। तो यहाँ पे क्या था, an act to provide for the payment of equal remuneration to men and women worker. Remuneration का मतलब पेमेंट, कंपनसेशन या सैलरी, तो इक्वल रेम्यूनरेशन होना चाहिए, चाहे वो मैन हो चाहे वो वुमेन वर्कर हो। And for the prevention of discrimination on the ground of gender against women in the matter of employment and for matter connected therewith. तो ये एक्ट जो आया था इसीलिए आया था ताकि डिस्क्रिमिनेशन को प्रिवेंट किया जा सके कि आप मैन हैं तो आपको एम्प्लॉयमेंट दे दी जाएगी, आपकी सैलरी ज़्यादा होगी, आप वुमेन हैं तो आपको एम्प्लॉयमेंट नहीं मिलेगी या फिर आपकी सैलरी कम होगी। तो इस डिस्क्रिमिनेशन को हटाने के लिए ही ये एक्ट आया गया था। तो objective क्या होगा इस एक्ट के, तो the equal remuneration act 1976 aims to pay equal remuneration to men and women worker to prevent discrimination on the ground of sex against women in the matter of employment, यानी जेंडर के बेसिस पे जो है आप डिस्क्रिमिनेशन ना हो पाए इसको प्रिवेंट करना। To provide increasing opportunity to women, women को इंक्रीजिंग अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करना। To set up advisory committee to promote employment opportunity for women. और इस एक्ट के अंदर एक एडवाइजरी कमेटी भी सेटअप करने का जो है प्रावधान लागू किया गया, जिसमें कि वुमेन एम्पावरमेंट को बढ़ावा देने पे फोकस किया गया। तो ये objective थे इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट के, तो मिनिमम वेज एक्ट और इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट।